नमस्कार दोस्तों आप सभी का स्वागत है हमारे इस YouTube channel पर। आपके साथ मैं हूं भावना शर्मा। दोस्तों, इस YouTube channel के माध्यम से हम आपके लिए नई नई विधियां लेकर आते हैं, जिसे कि आप जिसे भी पाना चाहते हैं, जिसे कंट्रोल करना चाहते हैं, जिसको आकर्षित करना चाहते हैं, उसके माध्यम से आप कर सकते हैं। और जब आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करते हैं, बेल आइकन को प्रेस करते हैं, तो जो भी नई नई जो वीडियोस हम डालते हैं, जो भी नई नई विधियां हम डालते हैं, वो सीधे तौर पर सबसे पहले आपको मिलती हैं। तो इसलिए आप बेल आइकन को प्रेस कर सकते हैं, जिससे कि नई नई वीडियो बहुत जल्द आप तक पहुंचे। और हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब कर सकते हैं, जिससे कि जब भी हम कोई नई वीडियो डालें, नया हम टोटका लेकर आएँ, वो आपको मिल सके। दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे इस YouTube channel पर। आपके जीवन से जुड़ी समस्याओं के बारे में, चाहे मामला दिल का हो या घर गृहस्थी का हो, किसी से शादी करनी हो या किसी से शादी तुड़वानी हो या खुद के टूटते हुए रिश्तों को बचाना हो, हम आपकी हर समस्या का उचित हल देते हैं। दोस्तों, आज जो उपाय मैं आपको बताने जा रही हूँ, ये एक आकर्षण विधि है, जिसको तंत्र शास्त्र में बहुत ही प्रचंड माना गया है। दोस्तों, हमारी नाभि वो आधार है जिससे कि हम अपने जन्म के पहले से ही खुद को अपनी माता से जोड़ते हैं। इसके द्वारा ही हम अपना आहार और पोषण लेते हैं। इतना ही नहीं, नाभि के माध्यम से ही हम अपनी माँ द्वारा सोची गई बातों को और ज्ञान को अर्जित करते हैं। देखा जाए तो एक व्यक्ति का पूरा अस्तित्व इसी नाभि पर टिका हुआ होता है। और दोस्तों, आज का जो उपाय मैं आपके लिए लेकर आई हूं, वो भी नाभि से जुड़ा हुआ एक उपाय है। तो जरा सोचिए, क्या इससे आसान कोई टोटका हो सकता है? और जैसे कि आप नाभि का महत्व जान ही चुके हैं, तो आप समझ ही सकते हैं कि ये कितना प्रचंड प्रभावकारी टोटका है। इस उपाय को करने के लिए हमें कुछ खास नहीं करना, केवल अपनी नाभि पर अंगूठा रखकर अपनी इंद्रियों को जागृत करना है। जी हाँ दोस्तों, हमारे मूलाधार से जुड़ी नाभि को सिर्फ छूने मात्र से हम दुनिया के किसी भी व्यक्ति से अपनी बात को मनवा सकते हैं, किसी भी व्यक्ति को कंट्रोल कर सकते हैं, अपना मनचाहा हर कार्य करवा सकते हैं। तो आइए दोस्तों, विस्तार से बताती हूँ आज की आकर्षित करने की विधि। दोस्तों, शुक्रवार की रात्रि को आपको सोने से पहले इस विधि को करना है। और सबसे अच्छी बात यह है कि आपको इसे अपने बिस्तर पर लेटे लेटे आराम से करना है। तो बस आपको अपना नॉर्मल रूटीन फॉलो करना है और बेड पर चले जाना है। लेटने के बाद आपको उस व्यक्ति का ध्यान करना है जिसको आप कंट्रोल करना चाहते हो, और उसका ध्यान करते करते आपने सीधे हाथ के अंगूठे को अपनी नाभि पर रखना है और एक मंत्र का जाप करना है। ये मंत्र एक सिद्ध मंत्र है जिसका आपको बिल्कुल सही तरीके से एकदम स्पष्ट उच्चारण करना है। ये मंत्र है ओम नमः फंगुदक्षः वश वश्यम कुरु कुरु स्वाहा। 21 बार जाप करने के बाद आपको अपना अंगूठा नाभि से हटा लेना है और सो जाना है। एक और महत्वपूर्ण बात दोस्तों, ये विधि करते वक्त अपने हाथ में कोई धातु या पत्थर, जैसे कि कई लोग रिंग पहन लेते हैं, उसे उतार देना है। यदि कलाई पर मोली का धागा बंधा हुआ है तो कोई दिक्कत नहीं है, वो चल सकता है। बस इतनी सी बात आपको ध्यान रखनी है। तो दर्शकों, अगर आप भी अपने बिछड़े हुए प्यार को पाना चाहते हैं, उसका प्यार पाना चाहते हैं, उसको आकर्षित करना चाहते हैं, तो नंबर आपकी स्क्रीन पर लगातार फ्लैश हो रहे हैं। आप व्हाट्सएप कर सकते हैं, व्हाट्सएप के माध्यम से आप गुरु माता जी से संपर्क कर सकते हैं, क्योंकि गुरु माता जी ने बहुत सारे लोगों के घरों को जुड़वाया है, बहुत सारे लोगों के प्यार को पाने में उनकी मदद की है। अगर आप भी अपने प्यार को पाना चाहते हैं, एक खुशहाल ज़िंदगी जीना चाहते हैं, तो नंबर आपकी स्क्रीन पर है। आपको बहुत कुछ करने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ आपको इन नंबर्स पर फ़ोन करना है। आपकी जो गोपनीयता है उसको पूरी तरह से गोपनीय रखा जाएगा। नंबर आपकी स्क्रीन पर है। फिलहाल आप सभी से इजाज़त लेना चाहूँगी, लेकिन जाने से पहले आप सभी से एक रिक्वेस्ट है, जब भी आप इन टोटकों को करते हैं, जब भी आप इन विधियों को करते हैं, तो अपने मन में अच्छे विचार लेकर आएं। किसी का गलत करने के विचार से आप इन विधियों को ना करें, इन टोटकों को ना करें, क्योंकि जब आप किसी की गलत मंशा से अगर आप इन टोटकों को करते हैं, विधि को करते हैं, तो ये पूर्णतः फलदायी नहीं हो पाती हैं। नंबर आपकी स्क्रीन पर है, आप जुड़ सकते हैं। कोई समस्या है तो वो भी आप बात कर सकते हैं। दीजिए इजाज़त, नमस्कार।